एक ऐसी इमेज सामने आई है जिसे ये अनुमान लगाया चाह सकता है कि यदि मोस्तोवस कंटिन्यू होगा तो हम क्या देख सकते हैं गॉर्डलोस असकॉंग की आर्ट बुक रिलीज होने वाली है इस माई को पर कुछ लोगों ने इसे अभी सही ओन कर लिया है जिससे ये एमेज सामने आई है जो एक केव पेंटिंग है जिसमें गॉर्डलोस और कॉंग की स्पीसिस किसी से लड़ रहे हैं और ये चीज इतनी ताकतवर है कि गॉर्डलोस और कॉंग की स्पीसिस को इस से लड़ने के लिए टीम अप करना पड़ा ये टाइटन लगबग गॉर्डला के तरह है पर इसके पास पंक है और देखकर ऐसे लगता है कि ये आउटर स्पेस से आया है यानि Gidora के तरह ये भी एक एलियन टाइटन है बहुत से लोग इसे स्पेस गॉडला कह रहे है ये पूरी तरह से स्पेस गॉडला नहीं है क्योंकि स्पेस गॉडला के पास कोई भी पंक नहीं होते इस के प्रिंटिंग को देखकर ऐसा ही लगता है कि फ्यूचर मॉंस्टर वर्स मूवी में ये एलियन टाइटन अपियर हो सकता है जो गोर्दल और कॉंग के लिए एक बार थेट बनेगा और एक बार फिर से गोर्दल और कॉंग को टीम अप करना होगा इसे हराने के लिए तो मझे कमेंट्स में जरू बतलाईए कि आप क्या सोचते हैं इस एलियन टाइटन के बारे में और क्या आपको भी यही लगता है कि फ्यूचर मोंस्टर वर्स मूवी में इस टाइटन को हम सब देख पाएंगे तो बस आज के लिए इतना ही यदि आपके बोटे पसंद आया हो तो जरू इसे लाइक कीजिए और इरे पर चैनल पर नए हैं और आप भी फैन्स हैं डाइनसाओर से गोड़ लगे तो जरू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलता हूँ अगले ने वीडियो के साथ